हमारे रीढ़ की हड्डी हमारे शरीर को स्ट्रक्चर और सपोर्ट देती है। इसी कारण से हम मूव कर पाते हैं और हम अपने शरीर को बेंड भी कर पाते हैं। जब हम चलते हैं तो हम अपने रीढ़ की हड्डी के कारण ही अपने वेट को ट्रांसमिट कर पाते हैं और इसी रीढ़ की हड्डी के अंदर ही एक खोखली सी नाल होती है जिसके अंदर हमारी सुषुम्ना नाड़ी यानी spinal cord होती है, जो कि हमारे ब्रेन से जुड़कर सेंट्रल नर्वस सिस्टम का हिस्सा बन जाती है। देखिए, हमारे रीढ़ की हड्डी कई सारे छोटी छोटी हड्डियों से मिलकर बनी हुई होती है जिसे वर्टिब्री कहते हैं। और जब ये हड्डियां आपस में जुड़कर एक लंबी सी हड्डी बना लेती हैं तो ये अपने बीच में एक खाली जगह यानी कैविटी का निर्माण भी कर लेती हैं जिसे वर्टेब्रल कैविटी भी कहते हैं। देखिए, ये जो वर्टेब्रल कैविटी होती है ना, इसके अंदर ही हमारी सुषुम्ना नाड़ी यानी spinal cord होती है, जो कि हमारे हाथ पैर, हमारे जेनिटल्स, हमारे पेट, हमारे सीना, हर जगह से सेंसरी इंफॉर्मेशन या मोटर इंपल्सेस ब्रेन तक ले जाता है। चलिए आपको पहले रीढ़ की हड्डी की संरचना के बारे में पूरी जानकारी दे देते हैं, फिर ये जानते हैं कि ये काम कैसे करता है और इसके क्या क्या काम है। देखिए, अध्ययन करने के लिए हमने अपने रीढ़ की हड्डी को 5 क्षेत्रों में बांट दिया है जिससे हम इसको आसानी से समझ सके। हमारी रीढ़ की हड्डी की शुरुआत होती है हमारे फोरामेन मैग्नम से। इसे हिंदी में महारंध्र भी कहते हैं। देखिए, हमारे कपाल की हड्डी के नीचे एक छेद होता है, इसे फोरामेन मैग्नम कहते हैं। यहीं से शुरू हो जाता है, मतलब इसके नीचे से शुरू हो जाता है हमारी रीढ़ की हड्डी। इस फोरामेन मैग्नम से और गर्दन से नीचे वाले हिस्से तक वाले Vertebral column के रीजन को सर्वाइकल रीजन कहते हैं। इसमें कुल 7 छोटी छोटी हड्डियां होती हैं। देखिए, हमारे सर्वाइकल रीजन में जो हड्डियां होती हैं उनमें से शुरुआत की 2 हड्डियां बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं। उन्हीं की वजह से हम अपने गर्दन को दाएं बाएं मोड़ सकते हैं। इसीलिए शुरुआत की पहली वर्टिब्री को एटलस कहते हैं और उसके नीचे वाले को एक्सिस कहते हैं। वेस्ट माइथोलॉजी के अनुसार एटलस एक कैरेक्टर है जो पूरे पृथ्वी को अपने कंधे पर उठाया हुआ है, इसीलिए ऐसा नाम दिया गया है। चलिए आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइए, क्या इस तरीके से नेमिंग करना जैसे वेस्ट के लोग करते हैं अपने माइथोलॉजी के अनुसार वो सही है, और भारत के लोग अपने माइथोलॉजी के अनुसार चीज़ों को नाम क्यों नहीं दे पाते हैं? उसके बाद हमारे सर्वाइकल रीजन के नीचे आता है हमारा थोरेसिक रीजन, जिसमें कुल 12 हड्डियां होती हैं। इनका स्ट्रक्चर और शेप देखिए, ये कुछ इस तरीके से होते हैं और हमारे फेफड़े के पीछे वाले हिस्से में होते हैं ये। इसी थोरेसिक रीजन वाले रीढ़ की हड्डी से ही हमारी पसलियां जुड़ी रहती हैं और पसलियां जुड़कर एक कैविटी बनाती हैं जिसे थोरेसिक कैविटी कहते हैं। इसी के अंदर हमारा फेफड़ा, हृदय जैसी चीजें मौजूद रहती हैं। ये जो थोरेसिक वर्टिब्री होती हैं ये सर्वाइकल रीजन के मुकाबले थोड़ा बड़ी होती हैं। उसके बाद हमारे थोरेसिक स्पाइनल रीजन के नीचे आता है हमारा लंबर रीजन, जिसमें से हमारे रीढ़ की हड्डियों की कुल 5 हड्डियां आती हैं और हमारे लंबर Vertebral column की वर्टिब्राई बाकी के थोरेसिक और सर्वाइकल रीजन से ज़्यादा मोटी होती हैं, यानी ज़्यादा थिक होती हैं और ये साइज में ज़्यादा बड़ी भी होती हैं। देखिए, लंबर रीजन की वर्टिब्राई बड़ी इसलिए होती हैं क्योंकि ये हमारे अपर लिम्ब और चेस्ट वाले एरिया के वजन को संभाले रखता है। फिर जैसे ही हम अपने कमर के नीचे वाले हिस्से में आएंगे, अपने हिप वाले रीजन पर, तब वहां पर होता है हमारा सैक्रम का रीजन, जो कि हमारे Vertebral column का सबसे चौड़ा भाग होता है। दरअसल इसमें 5 बोन होती है जो कि 18 साल की उम्र के बाद हर व्यक्तियों में फ्यूज हो जाना शुरू हो जाती है और लगभग 30 से 35 साल की उम्र में ये पांचों की पांचों सैक्रम बोन आपस में फ्यूज होकर एक सिंगल बोन बना लेती हैं। हमारे रीढ़ की हड्डी का सबसे आखिरी हिस्सा होता है टेल बोन, जिसे कॉकिक्स भी कहते हैं। इसकी संख्या अलग अलग व्यक्तियों में अलग अलग हो सकती है, लेकिन संख्या में ये 3 से 5 ही हो सकती है। और एडल्ट होने पर ये सभी आपस में जुड़कर फ्यूज हो जाती हैं और सैक्रम से जुड़ जाती हैं। रीढ़ की हड्डियों की जो वर्टिब्री होती हैं उनका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है, जो कि पीछे की ओर एक चौड़ी सी बॉडी बनाती हैं और आगे की ओर एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर होता है। जब ये आपस में जुड़ती हैं, मतलब जब सारी की सारी वर्टिब्राई आपस में जुड़ती हैं, तब ये आगे वाले हिस्से में एक कैविटी बना लेती है जिसके अंदर हमारा Spinal cord रहता है और पीछे की ओर जो मेन बॉडी है उन दो बॉडी के बीच में एक डिस्क होता है जिसे इंटरवर्टिब्रल डिस्क कहते हैं। इस इंटरवर्टिब्रल डिस्क के बीच में एक जेल लाइक मटेरियल भरा रहता है और इसके चारों ओर एक फाइब्रोकार्टिलेज का स्ट्रक्चर होता है। जब भी हम खड़े होते हैं तो हमारे इस इंटरवर्टेब्रल डिस्क पर प्रेशर पड़ता है ग्रेविटी के कारण, जिसके कारण से ये जो हमारा बीच वाला फ्लूइड है ये फैलकर हमारे रीढ़ की हड्डी पर पड़ने वाले प्रेशर ऑब्जॉर्ब कर लेता है, यानी एक तरीके से ये शॉक ऑब्जर्वर होता है। अब जब हम रीढ़ की हड्डी की संरचना को देख लेते हैं तो अब हमें ये जानना है कि हमारा ये जो सबसे मेन Spinal cord है वो रीढ़ की हड्डी के अंदर आखिर कैसे मौजूद रहता है और ये काम कैसे करता है। देखिए, हमारे Vertebral column के अंदर एक कैविटी होती है, यानी एक खाली जगह, जिसके अंदर हमारा spinal cord foramen magnum से शुरू होकर हमारे पेट वाले रीजन में जो लंबर Vertebral column का रीजन होता है उसके L1 और L2 vertebrae के बीच में जो इंटरवर्टेब्रल डिस्क होता है वहां पर खत्म हो जाता है। देखिए, हमारे ब्रेन के ऊपर मेनिंजिस की 3 लेयर्स होती हैं और आपको मैंने ये बात एक वीडियो में बनाकर बताया भी है। ये तीनों लेयर ब्रेन के ऊपर चढ़ी हुई होती हैं, जिसके वजह से ये Spinal cord में भी आकर ब्रेन से होते हुए पूरे Spinal cord को ही एनवेलप किए रहती है और ये Spinal cord पर ही जाकर खत्म नहीं होती है, बल्कि Spinal cord से नीचे होते हुए हमारे कॉकिक्स रीजन में जाकर खत्म होती है। लेकिन ये बहुत ही जटिल संरचना भी बनाती है। हमारे Spinal cord के मेनिंजिस के अंदर का पाया मैटर तो सैक्रम के S2 में ही खत्म हो जाता है, लेकिन एराकनॉइड मैटर और ड्योरा मैटर ये तीनों ही कॉकिक्स रीजन में जाकर फ्यूज होकर एक लिगामेंट बना लेते हैं और पेल्विस के बाकी हिस्सों से जाकर जुड़ जाते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि इसी मेनिंजिस लेयर के अंदर ही हमारे ब्रेन का CSF fluid यानी सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड भरा रहता है, तो जाहिर सी बात है कि ये Spinal cord के चारों ओर भी भरा रहता है। Spinal cord हमारे शरीर में लगभग 40 से 45 सेंटीमीटर तक लंबा होता है और इसका डायामीटर हर जगह यूनिफॉर्म नहीं होता है। सर्वाइकल रीजन और लंबर रीजन में ये थोड़ा सा मोटा हो जाता है, बाकी जगहों में ये हल्का सा पतला ही रहता है। देखिए, रीढ़ की हड्डी में जब दो वर्टिब्रल आपस में जुड़ती हैं इंटरवर्टिब्रल डिस्क के थ्रू, तो ये आपस में मिलकर फोरामेन यानी पैसेज होल बनाती हैं, जिसके थ्रू Spinal cord से नर्व हमारे शरीर के बाकी हिस्सों में जाता है। हमारे सर्वाइकल रीजन से कुल 8 नर्व्स निकलती हैं जो कि हमारे गर्दन, गले, हमारे कंधे और हमारे हाथ को कंट्रोल करते हैं। ठीक उसी तरह हमारे थोरेसिक रीजन से कुल 12 नर्व्स निकलती हैं जो कि हमारे फेफड़े, पीठ, कमर और पसलियों के बीच पाए जाने वाले मसल्स को कंट्रोल करते हैं। हमारे लंबर रीजन से कुल 5 नर्व्स निकलती हैं जो हमारे पेट और हमारे बटक्स के मसल्स को कंट्रोल करती हैं। हमारे सैक्रम रीजन से भी कुल 5 नर्व्स निकलती हैं जो कि पेल्विस और हमारे पांव और घुटने जैसी जगहों के मसल्स को कंट्रोल करती हैं। और हमारे कॉकिक्स रीजन से भी एक नर्व निकलती है। तो कुल मिलाकर हमारे Spinal cord से हमारे ट्रंक और लिम्ब को कंट्रोल करने के लिए कुल 31 नर्व्स निकलती हैं। देखिए, ये जो नर्व्स निकलती हैं हमारे Spinal cord से, असल में ये एक प्लेक्सस बना लेती हैं, मतलब नर्व्स का एक जाल बना लेती हैं, सिवाय थोरेसिक रीजन के नर्व्स के। ये नर्व्स के जाल हमारे हाथ पाँव, हमारे धड़ यानी जो ट्रंक वाला हिस्सा है, वहाँ के हर एक जगह पर फैल जाती हैं। तभी तो हमें दर्द महसूस होता है, तभी हमें सेंसरी इंफॉर्मेशन मिल पाती है या हमारे ब्रेन से कोई भी इम्पल्सेस आते हैं हमारे इन जगहों पर। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करना।